Hello dear student, I am teacher of class first. Today I am going to teach you English part 22, chapter first, exercise Rimpi and Jyoti. चलिए अब हम किस पे आ गए? क्वेश्चन आंसर पे। पहले हमने पहले पार्ट में, पहले और प्रीवियस पार्ट्स में हम क्या क्या करा चुके हैं, टिक द करेक्ट कर चुके हैं, जिसमें दो से तीन आंसर थे। एक आंसर आपको चूज़ करके टिक करना था, right answer. Filling the blanks हो गए हैं अपने, है ना, फिल करवाए थे मैंने, राइट रॉन्ग करवाया था आपको। अब आते हैं अपने पास question answer. Question answer one by one पढ़ेंगे, एक एक करके लर्न भी करेंगे और उसको राइट भी करेंगे, ठीक है। कोशिश करेंगे पढ़ने की। व्हाट, व्हाट मीन्स क्या, व्हाट मीन्स क्या, व्हाट इज, इज मीन्स है, क्या है। रिम्पीज, रिम्पीज एस लग जाता है तो ऑफ हो जाता है। इसका मतलब क्या होता है इस पूरे का, ये जो कॉमा लगा है और एस का मतलब होता है ऑफ। मीन्स रिम्पीज हाउस, यानी रिम्पी का हाउस है, रिम्पी का हाउस है, हाउस मीन्स घर, made of, made of means, made of means बना हुआ, किसका बना हुआ है या क्या बना हुआ है, मतलब किससे बना हुआ है। What is Rimpi's house made of, Rimpi का हाउस यानी रिम्पी का घर किसका बना हुआ है। रिम्पी का घर किससे बना था, किससे बना था, याद आ रहा है आपको कुछ? रिम्पी का हाउस मड से बना था ना, गीली मिट्टी से, मिट्टी से बना था। हम्म, तो क्या लिखेंगे हम, answer is Rimpi's, Rim R I M Rim Peas, Peas, ये कॉमा और ये S, Rimpi's house, H O U S E house is made, म add made up, sorry made, made of, O O orange, of, made of किसका बना था, मेड ऑफ मड, बस एम यू डी मड, म अड, साउंड के थ्रू भी लर्न करने की कोशिश किया करो, म अड मड। आंसर क्या हो गया, रिम्पी का हाउस मड से यानी गीली मिट्टी से या फिर मिट्टी से बना हुआ है। कर लोगे लर्न, अच्छे से हो जाएगा। हम एक और क्वेश्चन लेते हैं। व्हाट, व्हाट मीन्स क्या, इज, इज मीन्स है, क्या है, इन, इन मीन्स में, क्या है, किसमें, packet, packet means packet, packet में क्या है, क्या है पैकेट में, क्या है पैकेट में, हम्म, तो पैकेट में क्या था, तो there, T H E R E there, R A R E are, two, T W O two, pretty, P R E double T Y pretty, frocks, F R O frock, और इसमें एस लग गए, frocks in the Packet, P A C K, packet, packet. तो क्या था पैकेट में, क्या था बेटा? There are two, two means दो, प्रिटी मीन्स सुंदर, फ्रॉक मीन्स फ्रॉक, दो सुंदर फ्रॉक थी किसमें? इन द पैकेट, उस पैकेट में। इस तरीके से आज हम केवल दो क्वेश्चंस लर्न करेंगे। मैम की, जैसे मैम ने लिख के दिखाया है, आप भी मुझे ऐसे ही नोट डाउन करके दिखाइए और उसको साथ में लर्न भी कीजिए। Okay, thank you.